क्या कर्ण दुर्योधन का सच्चा मित्र था? दुर्योधन और कर्ण की मित्रता की सीख। सच्चा मित्र वही है जो अधर्म करने से रोकता है। गलत कामों में साथ देने से सब कुछ बर्बाद हो सकता है। ग्रंथों के कुछ ऐसे मित्रों के बारे में जानिए जिनकी मित्रता से हम सुखी और सफल जीवन के सूत्र सीख सकते हैं। दुर्योधन और कर्ण। महाभारत में दुर्योधन और कर्ण की मित्रता थी। दुर्योधन ने कर्ण को अपना प्रिय मित्र माना और उचित मान सम्मान दिलवाया। इसी बात की वजह से कर्ण दुर्योधन को कभी भी अधर्म करने से रोक नहीं सका और उसका साथ देता रहा। जबकि सच्चा मित्र वही है जो अधर्म करने से रोकता है। अगर दोस्ती में ये बात ध्यान नहीं रखी जाती है तो बर्बादी तय है। महाभारत में दुर्योधन की गलतियों की वजह से उसका पूरा कुल नष्ट हो गया। कर्ण धर्म अधर्म जानता था, लेकिन उसने दुर्योधन को रोकने की कोशिश नहीं। श्री राम और सुग्रीव। रामायण में हनुमान जी ने श्री राम और सुग्रीव की मित्रता करवाई तो श्री राम ने वचन दिया था कि वे बाली से सुग्रीव का राज्य और पत्नी वापस दिलवाएंगे। सुग्रीव ने सीता माता की खोज में सहयोग करने का वचन दिया था। बाली को मार श्री राम ने अपना वचन पूरा कर दिया था। सुग्रीव को राजा बना दिया। सुग्रीव राज्य और पत्नी वापस मिल गई। इसके बाद वह श्री राम को दिया अपना वचन ही भूल गया। तब लक्ष्मण ने क्रोध किया। इसके बाद सुग्रीव को अपनी गलती का एहसास हुआ। तब श्री राम और लक्ष्मण से सुग्रीव में क्षमा मांगी। इसके बाद सीता की खोज शुरू हुई। इनकी मित्रता से ये सीख मिलती है कि हमें मित्रता में कभी भी अपने वचन को नहीं भूलना चाहिए। श्री कृष्ण और अर्जुन। महाभारत में इन दोनों की मित्रता सबसे श्रेष्ठ थी। श्री कृष्ण ने हर कदम अर्जुन की मदद की। अर्जुन ने भी अपने प्रिय मित्र श्री कृष्ण की हर बात को माना। श्री कृष्ण की नीति के अनुसार युद्ध किया और पांडवों की जीत हुई। इनकी मित्रता की सीख यह है कि मित्र को सही सलाह देनी चाहिए और मित्र की सलाह पर अमल भी करना चाहिए। श्री कृष्ण और द्रौपदी। महाभारत में श्री कृष्ण और द्रौपदी के बीच मित्रता का रिश्ता था। श्री कृष्ण द्रौपदी को सखी कहते थे। द्रौपदी के पिता महाराज द्रुपद चाहते थे कि उनकी पुत्री का विवाह श्री कृष्ण से हो, लेकिन श्री कृष्ण ने द्रौपदी का विवाह अर्जुन से करवाया। श्री कृष्ण ने हर मुश्किल परिस्थिति में द्रौपदी की मदद की। जब श्री कृष्ण ने अपने सुदर्शन चक्र से शिशुपाल का वध किया तो चक्र की वजह से उनकी उंगली में चोट लग गई और रक्त बहने लगा। तब द्रौपदी ने अपने वस्त्रों से एक कपड़ा फाड़कर श्री कृष्ण की उंगली पर बांधा था। इसके बाद जब भरी सभा में द्रौपदी का चीरहरण हुआ, तब श्री कृष्ण ने उंगली पर बांधे उस कपड़े का आवरण उतारा और द्रौपदी की साड़ी लंबी करके उसकी लाज बचाई थी। इसके बाद भी श्री कृष्ण ने कई बार द्रौपदी को परेशानियों से बचाया।